दोस्तों, अब से कुछ दिन बाद हम लोग को loki का फाइनल एपिसोड देखने को मिलेगा, लेकिन इससे रिलेटेड थ्योरी तो आ रही है। और यहाँ पे आज के दिन हम लोग को ये पता चला है कि एक और loki का वेरिएंट है जो कि टाइम वेरिएंस अथॉरिटी में बहुत पहले से काम कर रहा है और हम लोग उसे जानते भी हैं। चलिए इसके बारे में डिस्कस करेंगे और ये भी जानेंगे कि आखिरकार इस मूवी में रियल विलन कौन है और पोस्ट क्रेडिट सीन में हम लोग को क्या दिखाया जा सकता है। तो दोस्तों, कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके ये बताइए कि आपके हिसाब से कौन विलन हो सकता है। क्या वो किंग loki है, मोबियस है, सिल्वी है या फिर कैंग द कॉन्करर। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए आए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों, हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। सबसे पहले दोस्तों, यहाँ पे marvel स्टूडियोज कनाडा की तरफ से एक अपडेट आया था जहाँ पे लोग दिखाए थे loki को, और वो भी एपिसोड 5 के लिए। लेकिन दोस्तों, मज़े की बात यह है कि उन्होंने loki के साथ हंटर बी फिफ्टीन की भी फोटो अपलोड कर दी थी। यानी दोस्तों, इससे एक बात साबित होती है कि वो भी एक फीमेल loki वेरिएंट है। यानी अब हम लोग के पास दो ऐसे नए loki हो गए हैं। अब यहाँ पे जब फीमेल loki ने उसे कुछ मेमोरीज दिखाई थी, हम लोग की तरफ से नहीं पता चला कि वो क्या दिखी है, लेकिन हाँ, उसकी जो मेमोरी थी वो एसगार्ड की थी, जहाँ पे वो एसगार्ड की क्वीन बनी थी। तभी वो फीमेल loki से कह रही थी, हाँ मैं अपने समय में काफ़ी खुश थी। हो सकता है वो टाइम अथॉरिटी उसे ले गए और पकड़ के उसे एक कैरेक्टर बना दिए जो कि टीवीए के लिए काम करता हो। तो मेरे हिसाब से दोस्तों, जो मोबियस है वो हंटर बी फिफ्टीन के पास जाएगा और वहाँ पे उसे रिवील करेगी कि हाँ, वो सेकंड फीमेल loki तो ज़रूर है, लेकिन उसकी कहानी कुछ अलग हो सकती है और यहाँ पर दोनों मिलकर साथ में काम कर सकते हैं। लेकिन बहुत लोग यहाँ पे ये भी लिख रहे थे कि हो सकता है मोबियस भी कोई loki का वेरिएंट हो। तो यहाँ पे आपके हिसाब से क्या लगता है, क्या ये एकदम अलग तरीके का loki है जिसके पास एक एसगार्डियन जेट्स की होगी? अगर ऐसा है तो ज़रूर बताइएगा। लेकिन इन सब के अलावा दोस्तों, यहाँ पे 90% लोग कह रहे हैं कि ये जो विलन है वो किंग loki है, क्योंकि आखिरकार ये loki की टीवी सीरीज है, ना कि कैंग द कॉन्करर की। हाँ, पे वो हम लोग को पोस्ट क्रेडिट सीन में दिखाई दे सकता है, लेकिन जो आगे जाके जो हम लोग को विलन दिखाई देगा वो यही loki होगा। और यहाँ पे हम लोग loki के नेचर को इग्नोर नहीं कर सकते हैं, उसका तो काम ही ये सब करना, आखिरकार वो गॉड ऑफ मिस्चीफ है। अब यहाँ पे ये हम लोग समझ लेते हैं ये सब कैसे हुआ। हो सकता है जो किंग loki है वो पहला वेरिएंट ऐसा है जिसे टीवीए पकड़ी थी जब उस समय यहाँ पे जो टाइम कीपर्स थे वो रियल में थे, और उसके बाद किंग loki ने वैसा ही किया जैसे कि पहले एपिसोड में loki बताता था कि वो लोग टाइम कीपर्स को ख़त्म कर देंगे, और ऐसा बहुत पहले किंग loki ने कर लिया था। इससे क्या हुआ दोस्तों, किंग loki ने अपने अकॉर्डिंग टाइमलाइन बना ली, इसकी वजह से वो हमेशा एक स्ट्रॉन्ग loki बना रहे जो कि टाइम अथॉरिटी पर रूल करे। हाँ, मेरे हिसाब से उसने टाइम कीपर्स को ख़त्म कर दिया है और समय के एंड में है जो अपने अकॉर्डिंग ही टाइमलाइन लिख रहा है। यहाँ पे वो बाकी loki के वेरिएंट को इसलिए ख़त्म कर रहा था क्योंकि हो सकता है आगे जाके वही उसके रास्ते में आ सकते थे। अब यहाँ पे हम लोग समझते हैं तो रेवोना क्या करना चाह रही थी। हो सकता है रेवोना जो आई थी टीवीए में वो कैंग द कॉन्करर की तरफ से आई थी, क्योंकि दोस्तों जैसे loki के कई वेरिएंट है उसी तरह रेवोना के भी है, और यहाँ पे रेवोना और कैंग द कॉन्करर दोनों के बीच में एक लव इंटरेस्ट भी है। अब यहाँ पे हम लोग समझ लेते हैं कि यहाँ पे हो सकता है कैंग द कॉन्करर का एक वेरिएंट है जो कि टाइमलाइन पर रूल करना चाह रहा हो और उसी ने रेवोना को जानबूझ के टीवीए भेजा हो ताकि वो पता कर सके कि इन सबके पीछे कौन है। लेकिन जैसे उसे पता चला कि टाइम कीपर्स रियल नहीं है, उसे कोई और कंट्रोल कर रहा है, तो काफ़ी हैरान हो गई है, क्योंकि यहाँ पे रेवोना को टाइम कीपर्स का विश्वास जीतना था ताकि उनको हटा के वो कैंग द कॉन्करर के लिए रास्ता साफ कर सके, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। अब उसे रियलिटी का पता लगाना है। और अगर हम लोग बात करें किंग loki की, तो हाँ, ये अपने रास्ते में किसी को नहीं आने देगा। और हाँ, एक trailer अगर आप लोग देखे होंगे तो यहाँ पे loki एक अजीब से कैसल में है, इसमें वो बिल्कुल अकेला है। तो यहाँ पे हम लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो loki और सिल्वी है वो किंग loki का पता लगा रहे होंगे। लेकिन इन सब के बाद होगा क्या? मान लीजिए किंग loki को ख़त्म कर दिए तो क्या टीवी के जो मेंबर्स है यानी टाइम वेरिएंस अथॉरिटी के जो लोग हैं जो उसे बनाए थे वो अब भी जिंदा होंगे? क्योंकि मेरे हिसाब से किंग loki इतना तो पावरफुल नहीं कि अपने आप जाके कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बना ले जो समय को कंट्रोल करती हो। उसका काम ही है कोई जहाँ पे राज कर रहा है उसे हटा के उस जगह को हासिल करना, ना कि नया राज बनाना। तो हम लोग समझ सकते हैं किंग loki का काम कैसे किया गया होगा। अब यहाँ पे एक चीज़ तो है कि अगर time variance authority king Loki से पहले एग्जिस्ट करती थी तो उस समय मल्टीवर्स पॉसिबल था, लेकिन जैसे किंग loki आया मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट उसने हटा दिया ताकि कोई loki उसे डिस्टर्ब ना कर सके। और जैसे किंग loki चला जाएगा और मान लीजिए उसने टीवीए के जो मेंबर्स हैं उनको बांध के रखा होगा तो वो वापस आ जाएंगे और मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट वापस आ जाएगा। अरे भाई, बहुत लोग बोल रहे हैं कि हम लोग को मिस मिनट को कभी अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, वो भी बहुत पावरफुल विलन हो सकती है। तो दोस्तों उस बारे में मैं अभी कुछ नहीं कर सकता क्योंकि उसकी पावर का अंदाजा तो आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन हाँ दोस्तों, हम लोग सब कुछ एक्सेप्ट कर सकते हैं, लेकिन जो हम लोग का करंट loki है जिसे टीवी ने पकड़ा था वो अभी अच्छा हो गया है, लेकिन अगर बाद में जाके वो इविल हो जाता है तो ऑडियंस को कितना अजीब लगेगा, क्योंकि loki का तो काम ही है ये सब करना। और यहाँ पे कुछ ऑडियंस कमेंट भी करी थी कि loki हो सकता है आगे जाके किंग loki को खत्म करके खुद राजा बनना चाहे, या फिर ऐसा काम वो सिल्वी कर सकती है, क्योंकि दोनों एक तरह के loki है। और यहाँ पे कहीं ना कहीं उनके माइंड में ये सब होगा कि उनको राज करना है। लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से अगर ये सब नहीं हुआ तो फाइनली हम लोग को ठीक तरीके से मल्टीवर्स दिखाई देगा। और यहाँ पे दोस्तों मैं पोस्ट क्रेडिट सीन की इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि कैंग द कॉन्करर टीवीए की टाइमलाइन को हासिल नहीं कर पाया है, तो अब उसे दूसरा ऑप्शन अपनाना पड़ेगा, यानी वो समझ जाएगा कि मल्टीवर्स हो सकता है, तो ऐसी टाइमलाइन में जाएगा जहाँ पे एवेंजर्स बचे नहीं हैं, जो कि हम लोग की करंट टाइमलाइन। आप लोग देखेंगे कि अभी हम लोग का जो यूनिवर्स है उसमें ना तो टोनी स्टार्क है ना ही कैप्टन स्टीव रॉजर्स, तो यहाँ पे कैंग द कॉन्करर के लिए ये सब करना काफी आसान हो जाएगा। वैसे भी दोस्तों इस विलन के आने का हम लोग को एक और हिंट एपिसोड 5 में देखने को मिल गया था। आप लोग देखेंगे जो एवेंजर्स टावर है उसका नाम हो गया था क्वेंट। अब ये जो टावर है ये इसका ओनर कैंग द कॉन्करर का एक ऑल्टरनेट वर्जन है, यानी दोस्तों हम लोग को समझ में आ गया कि एवेंजर्स टावर किसको सेल हुआ था। तो यहाँ पे हम लोग समझ सकते हैं कि अगर यहाँ पे कैंग द कॉन्करर आता है तो उसको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, और यहाँ पे उसका आना आज नहीं तो कल तय है। और इसीलिए यहाँ पे एंटमैन 3 में वो सुपर विलन हम लोग को दिखाई दे रहा है। अगर आप लोग दोस्तों नोटिस किए होंगे जब एंटमैन एंड द वास्प आई थी तो वहाँ पे क्वांटम रील में हम लोग एक कैसल जैसा देखते थे, या फिर कह सकते हैं वहाँ पे पूरा शहर था। तो क्या पता ये वही जगह हो जहाँ पे कैंग द कॉन्करर अभी तक रुका हुआ हो, क्योंकि उसे एक सही टाइमलाइन नहीं मिली है जहाँ पे वो रूल कर सके। जैसे ही एवेंजर्स एंड गेम के इंसिडेंट हो जाएंगे उसे समझ में आ जाएगा कि आगे जाके उसे क्या करना है, और फाइनली हो सकता है avengers 5 में जो मेन विलन हो वो यही हो। और अगर ऐसा हो गया तो अगर कैंग द कॉन्करर के इतने वर्जन आ सकते हैं तो हम लोग को आगे जाके आयरन मैन को भी देखना पड़ेगा, और यहाँ तक कि एनो स्टार्क जो कि आयरन मैन का बेटा है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में तो हम लोग मॉर्गन स्टार्क को जानते हैं, तो एनो स्टार्क कहाँ से आ जाएगा? तो दोस्तों हो सकता है कि ऑल्टरनेट टाइमलाइन में वो एग्जिस्ट करता हो और उसने ना जाने कितने कैंग के वर्जन को पकड़ा हो। यहाँ पर अगर करंट टाइमलाइन में कैंग द कॉन्करर आकर रूल करना चाह रहा होगा तो हम लोग को टोनी स्टार्क की एक झलक दिखाई दे सकती है। आखिरकार वो दोनों एक दूसरे के दुश्मन हैं। तो यहाँ पर हम लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पे मल्टीवर्स के बाद हम लोग को जो पुराने सुपर हीरो हैं जिनको हम लोग मिस कर रहे थे वो वापस आते हुए नजर आएंगे। लेकिन अगर हम लोग बात करें करंट loki की टीवी सीरीज़ की, तो यहाँ पे मेरे हिसाब से भी किंग loki ही मेन विलन होना चाहिए और कैंग द कॉन्करर को एंड में दिखाना चाहिए, ताकि एक तरीके के आगे के फ्यूचर पता लग सके कि क्या होने वाला है। और वैसे भी दोस्तों आप लोगों को तो पता है इसका सीजन 2 आने वाला है, लेकिन उसे आने में अभी शायद 1 ईयर और लग जाएंगे और तब तक शायद हम लोग एंट मैन 3 मूवी देख चुके होंगे और फैंटास्टिक 4 भी आ गई होगी, तो हम लोग को यहाँ पे कैंग की ओरिजिन का भी पता लग जाएगा। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पे हो सकता है लोकी वर्सेस कैंग की एक अलग सीरीज निकाली जाए, जहाँ पे कैंग द कॉन्करर टाइमलाइन को रूल करना चाह रहा है, वही लोकी उस टाइमलाइन को बचा भी सकता है। सुनने में तो काफी अजीब लग रहा है, लोकी अब हीरो बन गया है, लेकिन चलिए कोई बात नहीं। लोकी के ऑल्टरनेट वर्जन देखने के बाद हम लोग को भी एवेंजर्स की ये वर्जन देखने हैं, और वैसे भी हम लोग ने थॉर का एक वर्जन तो देख ही लिया है, और यहाँ पे स्पाइडरमैन का ऑल्टरनेट वर्जन तो आने वाले हैं, और खासकर मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस में डॉक्टर स्ट्रेंज पता करेंगे क्या ऐसा यूनिवर्स एग्जिस्ट करता है। यहाँ पे टोनी स्टार्क स्नैप करने के बाद भी सर्वाइव किया, तो उसका भी हम लोग को एक ओल्ड वर्जन दिखाई देगा जो कि यंग एवेंजर्स को ट्रेन कर रहा है। तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड टू लोकी के फाइनल एपिसोड से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अपने व्यू जरूर कमेंट कीजिए। दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।